नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, आज samvidhan ke bhag टू का यानी भाग टू इसमें नागरिकता से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों, ज़्यादा बातें नहीं करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भारत के samvidhan ke bhag दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह भारत की नागरिकता से संबंधित हैं। भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के प्रारंभ में अनुच्छेद पाँच भारत की नागरिकता के बारे में है। अनुच्छेद ग्यारह ने कानून द्वारा नागरिकता के इस अधिकार को नियंत्रण करने के लिए भारत की संसद को शक्ति दी है। इस प्रकार संसद द्वारा नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन लागू किया गया था। यह भारतीय नागरिकता के अधिग्रहण और समापन के लिए प्रदान करने वाला एक कार्य है और संविधान के प्रारंभ होने के बाद वही कार्य भारत की नागरिकता के बारे में है। अनुच्छेद पाँच यानी जन्म से भारत का नागरिक हो, यदि कोई व्यक्ति भारत में जन्मा हो तो वह भारत का नागरिक होगा। यदि उसके माता-पिता भारत में जन्मे हो तो ये जन्म से भारत का नागरिक कब कहलाएगा, वो ये पॉइंट है। उनके माता-पिता में से कोई भी एक भारत में जन्मा हो। यदि कोई व्यक्ति संविधान लागू होने से पूर्व लगातार पाँच वर्षों तक भारत में रहा हो तो वह भारतीय नागरिक कहलाएगा। अनुच्छेद छः पाकिस्तान से आव्रजन यानी माइग्रेट करके आने वाले की नागरिकता, वे लोग जो 19 जुलाई 1948 तक या उससे पहले भारत में आ गए हों उन्हें भारत वो क्या भारतीय नागरिक कहलाएंगे। अगर वे लोग जो 19 जुलाई 1948 के बाद भारत में आए उन्हें भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन देना होगा। अनुच्छेद सात भारत से पाकिस्तान को आव्रजन करने की व्यक्ति यानी 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को जो लोग पाकिस्तान को चले गए वे भारत के नागरिक नहीं माने जाएंगे, किंतु अगर वे 19 जुलाई 1948 से पहले भारत वापस आ गए तो वे भारतीय नागरिक कहलाए जाएंगे। अनुच्छेद नंबर आठ भारत में जन्मा हो परंतु विदेश में रहता हो, ऐसे व्यक्ति जो भारत अधिकार भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत भारत के नागरिक थे तो वे भारत के नागरिक कहलाए जाएंगे। अनुच्छेद नंबर नौ विदेशी राज्य की नागरिकता लेने पर भारत का नागरिक ना होना, यदि कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता अगर ग्रहण कर ले तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। अनुच्छेद नंबर दस नागरिकता के अधिकारों की निरंतरता, प्रत्येक व्यक्ति जो इस भाग के पूर्वगामी प्रावधानों के तहत भारत के नागरिक हैं या किसी भी कानून के प्रावधानों के अधीन होगा जो संसद द्वारा तैयार किया जा सकता है, ऐसे नागरिक बने रहेंगे। अनुच्छेद नंबर ग्यारह संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार को नियंत्रण करने के लिए कानून, नागरिकता के विषय पर विधि यानी लॉ बनाने का अधिकार केवल संसद के पास होगा।
अब इसके बारे में कुछ देख लेते हैं, नागरिक और विदेशी। भारत में भी अन्य आधुनिक राज्यों की तरह दो प्रकार के लोग हैं, नागरिक और विदेशी। नागरिक, नागरिकों को भारत राज्य की ओर से कुछ विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं और उनकी इस पर पूर्ण श्रद्धा होती है, जैसे ए धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद के विरुद्ध अधिकार उन्नीस सौ अनुच्छेद पंद्रह के अंतर्गत। लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता उन्नीस अनुच्छेद सोलह के अंतर्गत। वाक नियोजन व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत। संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार उनतीस व तीस के अंतर्गत। मतदान का अधिकार, संवैधानिक पदों पर नियुक्ति का अधिकार राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में चुनाव लड़ने का अधिकार, ये नागरिक का वो है। अब देखते हैं विदेशी, यह किसी अन्य राज्य से के नागरिक होते हैं, इसलिए इन्हें भी सभी नागरिक और राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं होते हैं। तो ये हमारा आज का वीडियो था, भाग टू था। तो दोस्तों नमस्कार, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, इसका भाग तीन हम लेकर आएंगे और तब तक हमारे चैनल पर आप बने रहें। और मैं अंत में यही कहूँगा कि अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।